प्रदेश विशिस्मा आज हामिशंग होनेशन धनुसामा तिन दसक अगी थालिये कुछ सिचाइं योजना अजही पुराब है न मुल नहर के काम अधूर। भेरी अस्पताल का स्वास्थे कर्मेले जोखिम भत्ता पायनन लेखा फाक मा कर्मचारी नवभाय को बहाना। मोरंको सुंदर हरेचा मा आउसदी कार्खाना को हरी विजो 45 करोड खर्च हुदा पने संचालन माई नाय जिनुड। रह हिमाली गाउं ओलांग्चुं गोलाका गलेचाले बजार पायनन विक्री नभाय का गलेचा गाउमे थन्खी। नमस्कार मा प्रविंट सिवाकोटी इथिये प्रदेश मिशेश मा आजका समागरी। येस वाहेक जापा मा बोयर जातको बाख्रा पालान फस्टाउं दे गवयको समागरी हामी संगर हने शा। हेरदे गन्होस प्रदेश मिशेश समाचार समिक्षा रसंदेश। प्रदेश पिशेश प्रदेश पिशेश प्रजेंटिग बाई एशिन पेइन्ज। पादेन बड़ावन सरकारली हरेक बर्ष अर्बों रूपिया खर्चन दे आया पनी। भनुषा मा तिन बर्ष अगी 30 बर्ष अगी शुरूब भएको 32 करोड रूपिया भंदा बड़ी लागत को सीचाई आयो जना अचे प्राव है को सही न। बर्खाया मा बाड़ी को जोखिम्र हिमुद मा सीचाई को अभाव झेलनू इस्थान्यकिसान को नियती ने बने को सह। दनुषा को 37,000 हेक्टर जगा मा यस बर्ष धान खेती गरिये को सह। समय में पानी परेकाले अधिकांक्स एस्थान मा असार में धान रोपे काले सब इतीर रामरे फोलेको छ। तर गएको साउन महिना मा आयेको बाड़ी पछी केही एस्थान मा रोपे को धान मा भने रोग लागे काले कम फोलेको छ। क्रिशी उपज रामरेव है पनी सिचाई को अभाव मां हिवुदे बाले कसरी लगाउने भन्ने चिन्ता किसान माचा गहु दलहन रत्यलहन लगाय तरकारी बाली का लागी यहां को माटो उफ्युक्त रहे पनी सिचाईश सुविधान अहुदा किसान मंग्शिर देखी जेट सम्मा खेती योग्य जमीन बाज़े राखना बाद देचन अब सोते मरवा होते सब चीज होते अगता पाणी लगाती अपना हाथ में सब चीज होते अननी हेता अननी हेता दिक्षक पविछी नहीं होईचे अथा धान बाली मात्रे पविछी अगहुं देखे कटो करी मोरीज शोरीफे को कोरीज नारφे वोप उस पोछिय करी मनी महीं देखे चैन दूबिभा आवग जाए तिना लों जूब उक ठाए काठाएं क्ठामी पड आगे जमनी कठा सिचाई का लागे नहर रिमान को योजना बनायका थिए तीन दसक अगी को यो आयोजना पुरा गरावने तीर अहले सम्मा कसे ले ध्यान दिये नन जसका कारण किसान को सिचाई को समस्या जियू का तियू रहे को हो तीन चार पांच गावी सब पूरानो हाल चाहे तिन टा नगरपलका को येवटावाड धनौजी को पूर रूपय नगरायन मुख्या पटे समतो योशको पानी राम्लो धंगले जानना सक्चाई 32 करोर तेरा लाक रूपया भंदा बडिको लगानी मार निर्मान सुरु भायको जमनी कठा सिचाई आयोजना दस बर्ष मां पचास परतिशत मात्र निर्मान को काम भायको छबने मुल नहर को काम 33 परतिशत बांकी नहीचा साथ ओटा साखा नहर को साड़े 14 किलोमेटर मधे अहिले सम्मा 25 परतिशत पनी काम पूरा भायको छबने सिचाई को अभाब मा खेत बाजो राखनू परने रम्मिनत गरेरा जसोत शो उभजायको अन बेच बिखन गरने बेलामा उचित भाव न आउने जस्ता समस्या किसान ले भोगनू परिरायको छब त्याही भर कतीपाय किसान ले बेकलपिक पेशा रोजन थाले का चन बने युवा जन सकती विदेश पलायन हुन बाद देचन शिचाई शुवधा बिव विजन रो मलखाद सजीले पाईने बेवस थाका साथे क्रिशी उपज को बजारी करण मा ध्यान दिन सके परदेश दुईका किसान खेती किसानी बड़ पलायान हुने थिये नन कान्तिपूर समाचार का लागी क्यामरमाय विर्खेश यादव का साथ अनिल मिस्र जमनी कठा सीचाई आयोजना धनुशा भेरी अस्पताल का चिकित्षक तथा नर्सले सरकारले दिने भनेको कोरोना भायरस जोखिम भत्ता पायका सैनन समलकना हुदा आफ़ई सम्क्रमित भायका चिकित्षक ले समयत अईले सम्मा जोखिम भत्ता दिने सरकारे निरदिशिका भायक रकम पाउन न सक्दा निरुथ सहित्र खिन्न भायका सन सरकार ले भेरी अस्पताल का चिकित्षक्र नर्स का लागी COVID-19 जोखिम भत्ता पठाई सकेको छ तर अस्पताल पर्शासन ले प्राप्त भत्ता चिकित्षक लाई न दिये का कारण कोरॉना भाईरस संक्रमित को उपचार मा समलगन चिकित्षक तथा स्वास्थे कर्मी निरुस्चाहेत भाय का चन चिकित्षक वास्ताल चिकोट्य का लागी деньги च्राप्ता पषाई समीक हाई न. केंद्रीय सरकार ले भदाउ 24 कते भेरी अस्पताल का चिकित्सक्र नर्ष का लागी जोखिम बत्ता बापत डेर करोड रुपईया पठायेको थियो रकम प्राप्त भएको तीन मैना पोग्न लागदा समेत अस्पताल पर्षासनले चिकिशक तथा स्वास्ते कर्मिलाई भद्ता बीतरन गरेको छैना कोबिट-19 को उपचार बेवस्तापन मा खटीने स्वास्ते कर्मिका लागी सरकारले सबई जिल्ला मा कोबिट भद्ता उपलब्द गराई सके को छ अस्पताल पर्षासनले लेखा फार्टमा कर्मचारी अभाब होदा भद्ता बीतरन हुन न सकेकर लेखा का कर्मचारी अक्तियार को कारवाई में परेकाले प्रषासनी काम परभाविद भायको दावी गरेको छ बेरी अस्पताल मा करार का समेत गरी करीब तीन से कर्म चारी छन। बेरी अस्पताल ले जोखिम भत्ता बापद करीब चार करोर रुपईया मागे को थियो। तरं केंद्र सरकार ले डेर करोर रकम उपलब्द गराये को छ। जब की उक्त रकम बीतरन गरेपनी पुग्नी बस्ता छैना कांतिपूर समाचार का लागी सबीता जीसी नेपाल गवन्ज बाके। प्रदेश पिशेस प्रदेश पिशेस मा स्वागत श। मरंको सुन्दर हरैचा मा दुई दसक अगी निर्मार भायको सुमड भर्मास्विटिकल अउसदी कारखाना संचलान आवनन नसक्दा जीवन्ड भायको स। 45 करोड रुपियांको लगानी गरी 2015 साल मा निर्मार भायको कारखाना संचलान मा नावदेई भातिक पुर्वाधार समेद जीवन्ड भायका शन। मरंको सुन्दर हराईचा एगारामा दुई दसक अगी निर्मार भायको सुवण भर्मास्विटिकल अउसदी कारखाना संचलान मा आवनन नसक्दा जीवन्ड भनेको हो 45 करोड रुपेयां को लगानिमा पायाच विगा छेत्रफल मा देजर पचपना स्चाल मा निर्मान भायको कारखाना मा दुई से पचासुटा कुठा रएका शन। बिभी कोईराला स्वास्त विगान प्रचिस्ठान को अर्द स्वामित्तो मा रएको सो कारखाना संचन मा द्याना इपुगेको छेना गाउं मा यो कारखाना बने पची उस्चाइद भायका इस्थान्यों संचलान मा नावदै जीड़ बने पची निराश्चन तीनोटा ब्लोक मा फईलेगो कारखाना मा अईले एक जाना मतरी सुराचा गारखाना सुराचा गरदै आयका छन जान चा ओ स्ट बने पच्चाइद परीश्चन सुराखाना बने पचास प्रतिशत स्वामित निराखाना सुराखाना संचलाना का लागी प्रतिस्ठान ले पहल गरिराय को जनाये को छा वर्षेनी अर्वाउं रूपिया को अवसोदी बिदेस बटा खरिद गरने सरकार ले सोदेस में उद्यक संचालान को बातरन मिलाउनु परने सर्वास सातरन को मैक छा कांती बिर समाचार का लागी अर्जुन सुवेदी सुन्दर हरायचा मोरं तापले जुंको अलांचुं गोलाका महिलाको दोयनेकी गलैचा बुनेरा बिद छा गलैचा बिक्रीको आम्दाने बाठा उनेहरू घर खर्चा चलाऊशन। तर गयको बर्ष देखी यहांका एउटा पनी गलैचा बिक्री भायका छैन। पास्वे थान गलैचा गाउमी थनकीदा घर खर्चा चलाऊँना उनेहरूडाई कठीन भायको छा तापले जुंको अलांचुं गलाकी यांगी शेर्पा कमा आईले छत्ती सुटा गलैचा बिक्री नभायरा थनकीएका छन। गाईको बर्ष असोज मैना सम्मा बिक्री गलैचा ती बती बजारमा पठायरा बिक्री गरेकी उनले तेस पची बिक्री गलैचा बिक्री गरना पायकी छैन। इस्तेय बस्ताच यहांका चुंगा शेरपाको पनी, 32 गलाइचा बुनी सकीकी उनीपनी ग्रहाको पर्खाई माछन। उनियालाई मात्र नबाई रहा इहांका सबई जोसो का घरमा गलाईचा थनकी एकोछा। त्रिपणना घर परिवार को बसवास रहेको गोलागा 37 घरमा गलाईचा बुन्ने गरियेकोछा। यहांका अधिकामस गलाईचा तिबबती बजारमा बिक्री होंचा। चमरीलाई बकायरा रा गाडी आयको माउका छोपेरा गाडी मा राखेरा गलाईचा तिबबत पठावने गरियेकोछा। कोरना हाइरसको महामारी पची चीनिया बुभागमा गायको बर्षको पूस देखिने आवजावत थपपचा। बिदेश निर्यात नहोदा समस्या देखिये को हो। इसामगरी तिबध र भाहरत पठावने आईचा। देरे उपए गुने भाईकाले माग पनी तिबध पठावने देरे आवँचा। प्रदेश पिशेस प्रदेश पिशेस प्रदेश मिशेस माँ पुना स्वागत्छा। जापामा बोयर जातकु बाखरापालन फरस्ट आउदेगवए कोशा। किसानले नस्ल सुधारकालागी साड़े तिन लाख रुपियां हालेर बोयर बोका किन्न थाले काशन। किसानको लगानी बड़े संगे बजार बेबस थापन तथा नस्ल सुधारकालागी थक अनसंधामा भरे सरकारी ध्यान पुग न सकेकू देखिन देना। बुद्धासांथी गाउपाले काका हरका तामांगले 2021 साल मा दामा अधिरी किरशी फ़म इस्तापन अगरी बोयर बाखरा पालन शुरु गरी। तेस बंदा अगरी उनले इस्ताने जातको खरी बाखरा पालन गर्द थी। खरी बंदा तीन गुड़ा फाइदा दीन थाले पाछी उनी बोयर थरफाला आगेका हुन। चा मैने जातको बोयर जातको पाठापाटी साथी हाजजार रुपया हारा आरीमा बिक्री गर्दे आयका छन। गता बर्षा मात्र उनले 45 लाखको बोयर बाखरा बिक्री गरी। मा अत्यदीक भाय पनी दाना रो गासको अबापळे भनी कीही समाषिया चौ। मेले बनी 2 लाह रेवे युवा लखसित फोर को पहला दूए लाह लाखरी पे लियारा है ज्य मेले चला को सो रध आहले हाल न मले मेले 10 लाह लाह परेगा चा हे मले दफ़ध खरुसोधार को लागि लागिलाई तर यो 10 लाह 2 लाह पाउत दिनू बांधा बनी मुले जे संग् भोलिवे लोगता वीदी दोची अधिया, को भाई लोगता है। आज बेजर बात्र शाल देखी बोयर बाक्रा पालन शुरू करेगा हून। उनी अहिली नसल सुधार मा लागेका छन। પર્ષા પર્રેશીણ વાટો સે વર્પષુર ને થુર્ડે વષીણ્શ प्राजनन गरोन अगलागी छुटा छुटे ब्लॉट लाइन को बोकार अगराइब रहाच्छु नहीं देखने बागाच्छु नहीं रातो चाहिए साउथ अफरीकन बोयर काला अरी रेड बोयर वांचा इलारूपने साउथ अफरीकन एगुट इनर कचे अब गुरूप जिल्ला बरीमा बोयर बाख्रा पालनमाई करोडू रूपया बरावर को लगानी रहेको पशुष्यवा बिग्यकार लाइले जनायको छुट नसलो सुधार नवाईको बोयर बाट रामरू उत्पादन हो दैना सरकाले अनुदान संगाई घास उत्पादन, प्रवेदी र उ प्रदेश पिशेष